चुनाव के पहले पार्टियां वचन देती हैं, घोषणा पत्र जारी करती हैं, लेकिन वायदे कितने पूरे होते हैं इस पर सवाल तो कई बार खड़े हुए हैं। और जैसा कि आपने कहा कि भारतीय जनता पार्टी ने आरोप लगाया है कि इसके पहले यही दल जो है लैंड फॉर जॉब स्कैम में शामिल रही है, तो अभी इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी जांच कर रही हैं। हमारे साथ मौजूद हैं केंद्रीय गृह राज्य मंत्री nityanand rai जी, जो कि खुद उजियारपुर लोकसभा से चुनाव लड़ रहे हैं और बीजेपी के कद्दावर नेता हैं। nityanand rai जी, आज tejashwi yadav ने घोषणा किया 24 जन वचन, और उन्होंने कई लुभावने वायदे किए हैं कि 1 करोड़ नौकरी देंगे, 30 लाख रिक्त है, 70 लाख का सृजन करेंगे, फिर 1 लाख का पेंशन देंगे, महिलाओं के लिए घोषणा पत्र जारी किया है। तो आपको क्या लगता है कि ये चुनावी जुमला है या सच, सच में कुछ करेंगे?
आरजेडी का घोषणा पत्र आज तेजस्वी जी जारी किए हैं, परिवर्तन पत्र कहकर। वह परिवर्तन पत्र नहीं, परिवार संवर्धन संकल्प पत्र है। और एक वचन देने की बात तो है ही नहीं। वचन तो देने वाले इस भारत में एक ही है, जिनका नाम है नरेंद्र मोदी जी। और जो वचन देते हैं, जो वादा करते हैं, उसको पूरा करते भी हैं। दस वर्षों में देश ने, दुनिया ने और बिहार ने देखा है। तो जो भी बात बोल रहे हैं, सारे बातों में कोई दम नहीं है, भ्रम फैलाने के लिए बोल रहे हैं। पंद्रह वर्षों तक आरजेडी को, लालू जी के परिवार को बिहार की सत्ता में रहने का मौका मिला, कुछ नहीं किए। किए क्या? अपहरण का उद्योग लगवा दिए, सड़कें नहीं बजी बनी, गांव में बिजली, शहर में बिजली नहीं, पानी की व्यवस्था नहीं, कहीं पढ़ाई की व्यवस्था नहीं, स्वास्थ्य की चिकित्सा की व्यवस्था नहीं। क्या किया उन्होंने? सिर्फ अपराधियों को संरक्षण देने का काम किया। इसलिए उनके वादों पर किसी को भरोसा नहीं है। और जो चीजें वह बोल रहे हैं वह केंद्र की सरकार दे सकती है, और केंद्र की सरकार कभी नहीं बना पाएंगे तेजस्वी जी या उनके साथ रहने वाले लोग। इस देश की जनता ने, इस देश की जनता ने तीसरी बार माननीय नरेंद्र मोदी जी को फिर से प्रधानमंत्री बनाने के लिए मन बना चुकी है, संकल्प ले चुकी है। तो सवाल ही क्या उठता है? वो जानते हैं कि हमको सरकार में आनी नहीं है, इसलिए जो बोलना है बोल दो, जो वादा करना है करो।
ये वादे कर रहे हैं तो आपको क्या लगता है बिहार में परिणाम क्या होगा 40 लोकसभा सीट में?
चालीस की चालीस सीटें एनडीए के झोली में जाएगी और चार सौ पार जो एनडीए करेगी। इस देश में जो माननीय प्रधानमंत्री जी ने जिसकी घोषणा की है, वह घोषणा उनकी घोषणा नहीं, इस देश की जनता की घोषणा है। चार सौ पार में चालीस सीट बिहार की होगी, एनडीए 40 की 40 जीतेगी।
tejashwi yadav कहते हैं कि सत्रह महीना सरकार में रहे तो उन्होंने नौकरियां दी, और जेडीयू बीजेपी कहती है कि जब एनडीए सरकार आई थी 2020 में तो नौकरियों का सृजन उन्होंने किया था, ये तेजस्वी सरकार की देन नहीं है, तेजस्वी का कोई योगदान नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल सही बात है। जब सरकार नीतीश जी के साथ तेजस्वी जी की बनी थी तो उसके पहले एनडीए की सरकार ने इस प्रकार की नौकरियों का आधारशिला रखा। और जिस सत्रह महीने की बात कर रहे हो, वह सत्रह महीने में सरकार किसकी थी? नीतीश जी की थी। नीतीश जी ने नौकरी दिया है। यह तो छह बड़े विभागों को लेकर उसके मलाई खाने से इनको फुर्सत ही नहीं थी। तो जो नौकरी सत्रह महीनों में दी गई वह नीतीश जी दिए और उसकी बुनियाद पहले एनडीए की सरकार ने डाली थी। झूठ बोल रहे हैं। और पंद्रह वर्ष तक उनको मौका मिला था तो कहाँ नौकरी दिए थे, कहाँ रोजगार दिए थे? और दिए भी हैं तो उसके बदले क्या नहीं किए? धन दौलत लिए, पैसे कौड़ी लिए, जमीन तक लिखवा लिए, गरीबों ने अपना घर तक गिरवी रख दिया। जितने लोगों से इन्होंने पैसे लिए, जमीन ली, उतने लोगों को तो नौकरी दिए ही नहीं। झूठ बोलते हैं, उनके बातों में कोई दम नहीं है। लोगों को विश्वास है मोदी की गारंटी पर, रोजगार की गारंटी, नौकरी की गारंटी, दस लाख की नौकरी अभी माननीय मोदी जी की सरकार दी है। विकास की गारंटी, न्याय की गारंटी, सबका सम्मान की गारंटी, गरीबी मिटाने की गारंटी। तो इस तरह से सारी की सारी गारंटी मोदी की गारंटी में जनता को विश्वास है, बिहार वासियों को विश्वास है। उनके वादे खोखले हैं, उन पर किसी को भरोसा है ही नहीं।
मीसा भारती कहती हैं कि प्रधानमंत्री को जेल भेज देंगे, और कल उन्होंने फिर बयान को वापस लिया, बोला कि उसे तोड़ मरोड़ के पेश किया गया। वो कहती हैं कि इलेक्ट्रल बॉन्ड में जो लोग शामिल हैं सब जेल जाएंगे, महागठबंधन की सरकार बनेगी।
देखिए, घमंडिया गठबंधन इसीलिए उसको कहा गया है। घमंडिया गठबंधन के सारे नेता, मीसा भारती तो बोली ही बोली है, लालू परिवार के सभी लोग बोलते हैं, उनके मंत्री विधायक बोलते हैं और घमंडिया गठबंधन के सारे नेता बोलते हैं। लेकिन इस देश के गरीबों ने अपना मसीहा माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को माना है। गरीबों के मसीहा पर इस प्रकार के अपशब्दों का व्यवहार और जेल भेजने की धमकी गरीब देख रहे हैं, इस देश की जनता देख रही है। वैसे नेता जो इस भारत का नाम दुनिया में रोशन किया है, जो 25 करोड़ लोगों को गरीबी रेखा से बाहर किया है, जिन्होंने सैन्य शक्ति को मजबूत किया है, जिन्होंने घर घर तक बिजली पहुंचाया है, गांव-गांव तक सड़क बनवाया, जिसने करोड़ों रोजगार का सृजन किया, इंफ्रास्ट्रक्चर का इतना बड़े पैमाने पर विस्तार किए हैं, देश में शांति व्यवस्था है, सीमा सुरक्षित है, आज राफेल भी है, हम चंद्रयान पे और हम सूरज पे जा रहे हैं। यह देश देख रही है, देशवासी देख रहे हैं। इसलिए मोदी की गारंटी में सबको विश्वास है, मोदी पर ही सब लोगों को भरोसा है, माननीय प्रधानमंत्री में ही सबका विश्वास है।
मीसा भारती ने यह भी कहा कि राम मंदिर में हमें जाने की जरूरत नहीं है, हम तो रोज राम सीता की पूजा अर्चना करते हैं अपने घर में, हमारे यहाँ हरिहर नाथ मंदिर है, सब भगवान का हम लोग में आस्था रखते हैं, तो हमें वहाँ जाने की क्या ज़रूरत है? वो तो भाजपा ने अपना प्रचार प्रसार के लिए बुलाया और हमें तो बुलाया भी नहीं।
नहीं, भाजपा ने और हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी अपना वादा पूरे किए हैं कि हम भव्य मंदिर का निर्माण अयोध्या में कराएंगे तो कराए। और यह लोग को भय है कि हम राम जन्मभूमि में जाएंगे तो इनका वोट खराब हो जाएगा। आपको तुष्टिकरण का वोट चाहिए इसलिए कर रहे हैं। और हम लोगों को भगवान से राम जो मर्यादा है, उनकी मर्यादा जिससे भारत उस पथ पे चलकर विश्व गुरु बनेगा, हमारे प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में उस मर्यादा पुरुषोत्तम राम के मंदिर में न जाना, वह तो उस प्रकार के वही लोग बोलते हैं जो अच्छी राजनीति करने वाले और वोट के लालच में ऐसा बोल रहे हैं। जनता देख रही है, अच्छे से सबक सिखाएगी।
हाल फिलहाल में तस्वीरें जारी कर रहे हैं tejashwi yadav, कभी मछली खाते हुए, कभी नारंगी खाते हुए, और प्रधानमंत्री ने भी कल प्रहार कर दिया कि सावन में मटन बनाते हैं ये लोग, कांग्रेस के नेता राहुल गांधी की ओर इशारा करते हुए, और मछली खाते हैं। सनातन धर्म का अपमान है एक तरीके से।
बिल्कुल अपमान है। और वैसे लोगों को जो अपने त्यौहार पावन पर्व के अवसर पर इस पढ़ा इस प्रकार के भोजन से परहेज करते हैं, परहेज करते हैं, सब लोग जानते हैं। जो लोग इस चीज का सेवन करते हैं वह भी पर्व त्योहार में इससे परहेज करते हैं। तो तेजस्वी जी यह मछली खाते हुए कांटा दिखाना, यह चिढ़ाना हिंदुओं को और तुष्टिकरण से वोट लेना, इसका कारण था कि वो मछली का कांटा हिला हिला कर दिखा रहे थे।
तो ये थे nityanand rai और इन्होंने साफ शब्दों में आरजेडी पर करारा, करारा प्रहार किया और कहा कि आरजेडी जो है भ्रष्टाचार में लिप्त है, नौकरी के वादे उनके झूठे वादे हैं और यहाँ तक कि वो लोग अपीजमेंट करते हैं, तुष्टिकरण की राजनीति करते हैं, जिसके चलते मछली का कांटा दिखा रहा है, इन्होंने इशारा करके दिखाया। तो राजनीति आने वाले दिनों में तेज होने वाली है। अभी चुनाव खत्म होने में डेढ़ महीने बाकी हैं, अभी वाद विवाद, वाद प्रतिवाद होता रहेगा। पटना से वीडियो जर्नलिस्ट सूरज के साथ प्रकाश सिंह, Republic Media Network के लिए।